भारते टीम के पूर्व कप्तान महिंद्र सिंग्धोनी 2019 वर्ल्ड कप के टीम में होंगे या नहीं ये अभी तै नहीं है लेकिन टीम के पूर्व सलामी बलेबाज विरेंदर सहवाग का माना है कि टीम को अब भी धोनी का सही विकल्प तलाशना है सहवाग नेक इंटर्व्यू में कहा मुझे नहीं लगता कि कोई भी खिलाडी फिलहाल धोनी की जगह ले सकता है रिशपमंद अच्छे हैं लेकिन उन्हें धोनी की जगह लेने के लिए अभी और समय चाहिए ऐसा वर्ल्ड कप के बाद ही हो सकता है हमें धोनी के विकल्प के बारे में 2019 के बाद ही सोचना चाहिए तब तक पंद को अनुभू लेना चाहिए उन्होंने कहा कि प्रशन्सकों को यह दुआ करनी चाहिए कि धोनी फिट रहे उन्हें इस बात की चिंता नहीं करनी चाहिए कि वो run बना रहे हैं या नहीं अगर वो fit रहे तो 2019 का वर्ल्ड कप वो जरूर खेलेंगे सहवाग का माना है कि जो अनुभव मध्यकरम में धोनी के पास है वो किसी के पास नहीं है सहवाग ने रहना और यूराज के बारे में भी बात की उनका मानना है कि इन दोनों में से एक खिलारी टीम में होना चाहिए उन्होंने कहा मध्यकरम में इन दोनों में से किसी एक खिलारी को एक जगह मिलनी चाहिए दूसरे स्थान पर केदार जाधाओ और मनीश पांडे को रोटेट किया जाना चाहिए इस तरह टीम में एक अनुभवी खिलारी होने के साथ नए खिलारियों को भी मौका मिल सकेगा साथ है उन्होंने आगामी औस्ट्रेलिया के साथ घरेली वंडे सिरीज के बारे में भी बात की उन्होंने कहा कि ये सिरीज टीम इंडिया के लिए आसान नहीं होने वाली है झाल झाल